धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद से एक दिलचस्प तस्वीर आ रही है, मुझे लगा कि उससे आपको रूबरू कराया जाना चाहिए। तस्वीर के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी का एक नेता है जिसका नाम है ललित कौशिक, जो ब्लॉक प्रमुख बताया जा रहा है, उसके नाम का एक दुकानदार ने पोस्टर निकाला है, पोस्टर छाप भी दिया है और खुद भी धरने पर बैठ गया है। पोस्टर में लिखा है कि भाजपा का ये नेता गुंडा है, मुझे इससे बचाया जाए। गुंडे से यानी कि भाजपा के नेता से बचाने की जो मांग की गई है वो मीडिया कर्मियों से की गई है और साथ ही की गई है उत्तर प्रदेश के सीएम आदित्यनाथ योगी से। क्या है पूरा मामला वो जान लीजिए। मुरादाबाद का एक इलाका है रामगंगा नगर इलाका, वहां पर सिद्ध बली के नाम से एक स्पोर्ट्स की दुकान है। जानते हैं ना, बेट बल्ला, चिड़िया बल्ला, तमाम चीज़ें जहाँ पे बिकती हैं, वो स्पोर्ट्स की दुकान है जिसको चलाते हैं कुशांत गुप्ता। इनका आरोप है कि इनके साथ मारपीट की गई थी चार महीने पहले, जिसकी बाबत इन्होंने बाकायदा एफआईआर दर्ज कराई थी, लेकिन अभी तक पुलिस ने BJP के नेता ललित कौशिक के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया है। कैसे वो इस मामले को बता रहे हैं, जानकारी दे रहे हैं, वो अब आपके सामने रख रहे हैं। देखिए, उनकी ज़बानी सुनिए और साइड में हम वो विजुअल चला रहे हैं जहां पे सीसीटीवी फुटेज आया था, उनको मारते पीटते हुए लाइव कैमरे में कैद हुआ था वो विजुअल। वो दोनों चीज़ें एक साथ देखिए।
सर क्या नाम है आपका?
कुशांक गुप्ता।
किस नाम से शोरूम है ये?
जी, सिद्धबली स्पोर्ट्स के नाम से।
ये आपको ये फोटो वायरल हो रहे हैं, ये एक म- धमकी है कि ये कौन आपको धमकी दे रहा है, क्या पूरा मामला है?
मेन चार करीबन आज से चार महीने पहले मेरे साथ ललित कौशिक हैं, BJP के गुंडे कहूँगा मैं, नेता नेता गुंडे हैं, तो आए थे मेरी दुकान पे और मेरे साथ मारपीट कर आ, करी थी और मेरे को धमकाया था और जो सीसीटीवी रिकॉर्डिंग है वो भी पुलिस के पास जा चुकी हैं सारी।
कितने टाइम पहले का मामला है?
आ, करीबन चार महीने चार महीने होने को जा रहे हैं।
चार महीने। फिर क्या कहना चाहिए आप कोई पोस्टर लगाए, इसका क्या मकसद?
आज मैंने परेशान होकर पोस्टर लगवाए हैं, मुख्यमंत्री जी से गुहार करी है कि मेरे साथ इंसाफ करें। आज चार महीने होने को जा रहे हैं, सीसीटीवी कैमरे की फुटेज होने के बाद भी कोई आ, आ, कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। और आज मैं चुपचाप अपनी दुकान पे बैठ के धरने पे बैठा हूँ और अपनी इच्छा मृत्यु के लिए मुख्यमंत्री जी से गुहार लगा रहा हूँ। अगर मेरे और मेरे परिवार के को इंसाफ नहीं मिलता तो मेरे को इच्छा मृत्यु की आज्ञा दें।
किस चीज़ की मतलब पहले आपके साथ विवाद हुआ था, क्या पूरा मामला था?
आ, क्या हुआ था, बराबर में एक हमारे नाई हैं तो उनको बीस हज़ार रुपये हमें देने थे, तो बीस हज़ार रुपये हमारे पास रखे हुए थे। मैंने कहा जब आप दुकान खाली करोगे तो हमसे पैसे आप ले लेना। तो ये ललित कौशिक जी के पास पहुंच गए, इनके दिमाग में पता नहीं क्या रहा क्या नहीं रहा। तो ललित कौशिक ने मुझे बुलाया और मेरे को धमकाते हुए बोला, हाँ भाई तू उसके पैसे क्यों नहीं दे रहा है। तो बड़ी बदतमीज़ी से बोला। उसके बाद वहाँ हाथापाई करने लगा और फिर मैं वहाँ से भागा हूँ। तो उसके बाद सीसीटीवी कैमरे की
आपने शिकायत दी थी, शिकायत कितना टाइम हो गया आपका?
शिकायत को करीबन चार महीने होने को जा रहे हैं। आठ दस दो हज़ार बीस को मैंने एप्लीकेशन दी थी।
क्या पुलिस ने मुकदमा लिखा था क्या?
तो यहाँ एफआईआर हो चुकी है, चार धाराएं लग चुकी हैं और चार्जशीट भी बन चुकी है, बट आगे कोर्ट में नहीं पहुंच रही है।
तो क्या चाहते हैं आप?
मैं बस यही चाहता हूं कि मेरे को मुख्यमंत्री जी मेरे को न्याय दिलवाएं जल्द से जल्द और पुलिस मेरी सहायता करे और मेरे और मेरे परिवार को जान की रक्षा से बचाएं।
अच्छा पोस्टर अब लगाए हैं तो इसके बाद आज क्या हुआ है पोस्टर लगाने के बाद?
जी। आज मैंने पोस्टर लगाए हैं तो आ, मीडिया कर्मी सारे मेरे पास आए हैं मेरी आ, मदद करने। बस मैं तो आप लोगों से और मुख्यमंत्री जी से हाथ जोड़ के यही प्रार्थना करूंगा कि मेरी मदद करें।
सुन लिया आपने, देख लिया, ये बता रहे हैं पूरी कहानी को, किस बात को लेकर विवाद हुआ, किस तरीके से गुंडाई दिखाई गई। ये कह रहे हैं चार्जशीट करने जा रही है पुलिस, लेकिन अभी तक चार्जशीट को अदालत में नहीं भेजा है, अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया है। इन्हें जान का खतरा है और इन्हें यहाँ पे काम करने में दिक्कत आ रही है। इस मामले में BJP के नेता का क्या कहना है, पुलिस का क्या कहना है, ये पक्ष हमारे पास नहीं है। हालांकि खबर की बात करें तो इन दोनों का पक्ष भी होना चाहिए था कि पुलिस इस मामले में क्या कह रही है, क्यों अभी तक उसने चार्जशीट नहीं की, क्यों इस मामले में कोई एक्शन नहीं लिया गया। और इसी तरीके से ललित कौशिक जो BJP का नेता है, ब्लॉक प्रमुख बताया जा रहा है, वो इस बारे में क्या कहता है, उसका क्या कहना है, वो पक्ष भी जो है सामने नहीं आ पाया है। लेकिन फिलहाल इस दुकानदार का आरोप काफ़ी गंभीर है और जिस तरीके से इन्होंने इस पूरे मुद्दे को उठाया तो उम्मीद की जानी चाहिए उत्तर प्रदेश के सीएम आदित्यनाथ योगी इस पर कुछ एक्शन लेंगे, वरना जो उत्तर प्रदेश में जंगल राज चल रहा है उनके दरवाज़ा खटखटाने के बाद भी लोगों को उस जंगल राज से राहत नहीं मिल रही है। पुलिस भी भाजपाइयों के समर्थन में काम करती हुई दिखाई दे रही है और भाजपाई जो हैं वो व्यापारी वर्ग जो कि BJP का पक्का वोटर माना जाता है, कुशांत गुप्ता आप समझ ही गए होंगे, ये BJP का पक्का वोटर माने जाते हैं। अगर ये भी सुरक्षित नहीं है आदित्यनाथ योगी के राज में तो फिर कौन और उत्तर प्रदेश में सुरक्षित होगा, ये अंदाज़ा आप लगा सकते हैं। एससी समाज के लोग हों, बीसी समाज के लोग हों या अल्पसंख्यक समाज के लोग हों, उनकी तो क्या हैसियत ही बचती है अगर कुशांत गुप्ता को BJP के नेता से जान का खतरा है और पुलिस उसकी मदद नहीं कर रही है तो। बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने होऊंगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।